हेलो बच्चा लोग, नमस्कार। मैं हूं आपका अपना दोस्त डॉक्टर हितेश कारिया, फिर से एक बार स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पे। ठीक है, थैंक you so much आपके अप्रिसिएशन के लिए। मैं आपके कमेंट्स पढ़ता हूं, मैं पार्थ सर के साथ ये कमेंट शेयर करता हूं, वो भी पढ़ते हैं और वो मुझे बताते हैं कि सर देखिए बच्चे कितने खुश हैं, हम लोग इतना अच्छा काम कर रहे हैं, बच्चों के स्टडीज में, बच्चों के डेवलपमेंट में ये हेल्प कर रहा है। So thank you so much definitely हमारे वीडियो को लाइक करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए एंड इतना हमें इंस्पायर करने के लिए, आपको और अच्छा पढ़ाने के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब पिछले क्लासेस में हमने किंगडम मोनेरा और kingdom protista हम खत्म कर चुके हैं। Now let us go to a very very interesting kingdom, a very weird kingdom जिसका नाम है kingdom fungi. So when you say fungi it is plural and singular is fungus. ठीक है, चलिए अब बच्चों जो भी ऑर्गेनिजम्स kingdom fungi को बिलोंग करते हैं, ओके, एक बात याद रखना, they are all eukaryotic heterotrophs. अब यूकैरियोटिक का मतलब क्या है? That they all have a well developed nucleus and other cell organelles. See, Whittaker के फाइव किंगडम में सिर्फ मोनेरा प्रोकैरियोटिक है। एक बात दिमाग में फिट कर दीजिए, प्रोटिस्टा से आगे जितने भी ग्रुप्स हैं सारे यूकैरियोटिक हैं, चाहे प्रोटिस्टा हो, फंजाई, प्लांटे, एनिमेलिया, सब यूकैरियोटिक है। ठीक है, तो यहां पर तो भूलने वाली कोई बात ही नहीं है, right. So they are all eukaryotic organisms and they are all heterotrophs. मतलब ये अपना खाना खुद नहीं बना सकते। So they have to depend on some other sources for their food. They depend on either other organisms और on dead and decaying matter. आपको एक रहस्य वाली बात बताऊं, पुराने जमाने में फंजाई को भी प्लांट किंगडम में डाला गया था, क्योंकि कुछ कुछ फंजाई जैसे मशरूम हो गए, अगर आप देखो तो ऐसा लगता है कि कोई प्लांट उगा हुआ है, लेकिन बाद में पता चला कि ये प्लांट्स नहीं हैं और इनके फीचर्स प्लांट किंगडम से काफी अलग हैं, तो एक अलग किंगडम बना दिया गया इनके लिए, जिसे हम, हम कहते हैं kingdom fungi, right. So all of them are eukaryotic fungi. Next very important point ध्यान से सुनिए मेरे प्यारे बच्चों, all fungi, all the fungi they show extracellular digestion. Now what is the meaning of extracellular digestion? मान लीजिए एक ब्रेड की स्लाइस है और इसके ऊपर ये फंगाई ग्रो हुआ है, ठीक है, तो ये फंजाई क्या करता है मेरे बच्चों, ये अपने अंदर से कुछ एंजाइम्स छोड़ता है, ये देखिए यहां पर, ठीक है, तो it will release some enzymes on this food material, और ये फूड मटेरियल, ये एंजाइम्स इस फूड मटेरियल को फंजाई की बॉडी के बाहर ही डाइजेस्ट कर देते हैं। These enzymes they convert the complex food material into simple nutrients, और फिर ये न्यूट्रिएंट्स को ये फंजाई अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो मतलब ये लोग अपने फूड को बाहर डाइजेस्ट करते हैं एंजाइम्स की मदद से, and then the nutrients are absorbed inside the body. So this kind of digestion is called as extracellular digestion. ठीक है, चलिए next important point to be noted here is that all the fungi, they are always found in warm and humid places. ठीक है, इनके इनके ग्रो होने के लिए एक हल्का सा वार्म टेम्परेचर, वार्म मतलब बहुत ज्यादा गर्मी भी नहीं, नॉट वेरी हॉट वरना वो मर जाएगा, और warm temperature and humid, humidity का मतलब है मॉइस्चर। इसीलिए आपने एक बात कभी नोट किया है, सी जिन लोगों को बॉडी में बहुत ज्यादा पसीना होता है, specially in the crevices of the body, जहां पे जहां पे गैप्स है, जहां पे क्रिवाइसेस हैं, ओके, वहां पर अगर पसीना हो, अगर वो पसीना ज्यादा देर के लिए वहां जमा हो और if if that person doesn't follow proper hygiene, वो अपने बॉडी की साफ सफाई नहीं रख, रखता, तो आपने देखा होगा उनको ये दांत खाज खुजली वाली बीमारी होती है। बेटा ये भी फंगस ही है, राइट। तो जहां पर ह्यूमिडिटी होती है, जहां पर वार्मथ होता है, वहां पर ये बहुत जल्दी ग्रो हो जाते हैं। Are you getting my point? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सर फंजाई का बॉडी स्ट्रक्चर कैसा होता है? सी, आपको दो तरह के फंजाई मिलेंगे। Number one, some of them are unicellular. Unicellular मतलब यहां पे आप देखिए, यहां पर जो ऑर्गेनिज्म आपको दिखाया गया है उसका नाम है yeast. Okay, so this organism, let me just write it for you, which you can see is yeast, and yeast is a unicellular fungi. Generally fungi multicellular होते हैं, पर ये एक एक्सेप्शन है, ठीक है। Yeast is a unicellular fungi, ठीक है। और जो मल्टीसेल्यूलर फंगाई है उनकी body is made up of long thread like structures which are called hyphae. Very very important. ये देखिए यहां पर, now this fungi that you can see here, ये जो लंबे लंबे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स, ये जो, let me just highlight it and show it to you, ये देखिए, ये जो लंबे लंबे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स आपको यहां पे दिखाई दे रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों, इन्हें हम कहते हैं hyphae. And this fungi that you can see in front of you is a multicellular fungus. Okay, so fungi can be unicellular also and they can be multicellular also. ठीक है, अच्छा, now there are certain fungi which are very large in size. For example mushrooms. I am sure आप लोगों ने कभी ना कभी मशरूम्स खाए होंगे।
There are some mushrooms which are edible. All mushrooms खाने लायक नहीं होते, some of them are poisonous. तो ऐसा नहीं कि आप रास्ते से जा रहे हैं, कहीं भी किसी जंगल में किसी पेड़ के नीचे आपको मशरूम ग्रो हुआ दिखा, आपने उठा के खा लिया। नहीं बेटा, इससे बहुत सीवियर फूड पॉइजनिंग हो सकता है। जो खाने वाले मशरूम्स होते हैं वो स्पेशली खाने के लिए कल्चर किए जाते हैं। Okay, they are edible, right. तो बेटा ये जो मशरूम्स होते हैं they are very large in size, और इनकी बॉडी कैसी होती है, it is nothing but a compact mass of cells. बहुत सारे सेल्स को इकट्ठा करके ये मशरूम का बॉडी स्ट्रक्चर बना होता है। ये देखिए, ये देखिए, यहां पर ऐसे बहुत सारे सेल्स, ऐसे बहुत सारे सेल्स एक साथ कलेक्ट होकर, इकट्ठा होकर ये मशरूम की बॉडी फॉर्म करते हैं। Are you understanding? So we say that large fungi like mushrooms, they are made up of a compact mass of cells. I hope this point is clear with everybody. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए। जितने भी फिलामेंटस फंजाई हैं, फिलामेंटस मतलब क्या? यही जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स के बारे में मैंने आपको बताया, ओके। जितने भी फिलामेंटस फंजाई हैं, ओके, उनकी बॉडी को कलेक्टिवली हम कहते हैं माइसीलियम। Very very important. अब यहां पर ध्यान से देखिए, मैं आपको हाईलाइट करके बता देता हूं मेरे प्यारे बच्चों। Listen to this, very very important. See, ये जो फंगाई की बॉडी आपको यहां पर दिख रही है, this complete structure is called as a mycelium. The body of the fungi is collectively called as mycelium. और इसमें जो ये सिंगल सिंगल धागे आपको नगर, नजर आ रहे हैं, ये जो धागे आपको नजर आ रहे हैं, इसे हम कहते हैं hyphae. Okay, singular is hypha, plural is hyphae. So the threads are called as hyphae and collectively all the threads together it is called as mycelium. ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए अब एक पॉइंट बहुत ध्यान से सुनिए मेरे प्यारे बच्चों। फंगाई में आपको दो तरह के हाइफे नजर आएंगे। अब हाइफे में भी दो टाइप्स है। Can you see this image in front of you? ध्यान से देखिए। अब कुछ कुछ हाइफे ऐसे हैं जिनके बीच में आपको ऐसे पार्टीशंस नजर आएंगे। Can you see this all of you? या this is the partition या सेप्टम। ओके, नाउ जिन हाइफे में हमें ये पार्टीशन देखने मिलता है, इन हाइफे को हम कहते हैं septate hyphae, because this partition are called as septa. Okay, in partition wall को हम कहते हैं सेप्टा। तो जिनके अंदर ये सेप्टा मिलेंगे उन्हें हम कहते हैं सेप्टेट हाइफे। और अगर आप नीचे वाला हाइफे देखेंगे, यहां पर बीच में कोई सेप्टा प्रेजेंट नहीं है, राइट। तो ऐसे हाइफे को हम कहते हैं नॉन सेप्टेट हाइफे। और there is one more word given to them, very very important, ध्यान से सुनिएगा। ऐसे हाइफे को हम कहते हैं ऐसे हाइफे को, let me just erase it and write it once again, ऐसे हाइफे को हम कहते हैं coenocytic hyphae, very very important, ठीक है। तो fungi can be of two types, with septa और without septa, right? And the non septate multinucleate, अब देखिए इस हाइफे में आप देखिए कितने सारे, ये एक दो तीन चार, बहुत सारे न्यूक्लियस आपको देखने मिलेंगे, राइट? और इसके अंदर कोई भी पार्टीशन वॉल नहीं है। So the non septate multinucleate hyphae are called as coenocytic hyphae, very very important word, ये बात ध्यान रखेंगे, ये नीट में पूछते हैं। Okay, what is coenocytic hyphae? The non septate multinucleate hyphae are called as coenocytic hyphae. यहां पर देखिए हम आपके लिए एक लाइव इमेज लेके आए। So this is the image of the coenocytic hyphae, जहां पर आपको बीच में कोई पार्टीशन देखने के लिए नहीं मिलेगा, ठीक है। अब मेरे प्यारे बच्चों, ये फंगाई जो हैं इनके सेल्स के पास भी सेल वॉल है, लेकिन एक फर्क है, इनकी सेल वॉल बनी होती है by a material which is called chitin. Okay, so the cell wall of fungi is made up of chitin. What is chitin? Chitin is nothing but a type of polysaccharide. See, plants में भी सेल वॉल है, बैक्टीरिया में भी सेल वॉल है, लेकिन हमने क्या पढ़ा था? बैक्टीरिया का cell wall is made up of peptidoglycan, plants का cell wall is made up of cellulose, but the cell wall of fungi is made up of chitin. Now coming to a very important point, the mode of nutrition. जैसा कि हमने शुरुआत में कहा कि इनके पास क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट नहीं है, ये अपना खाना नहीं बना सकते, तो they show heterotrophic mode of nutrition, that is they depend on other sources of food, right? अब उसमें हेटेरोट्रॉफिक में भी अलग-अलग टाइप्स हो सकते हैं। They may be either saprophytic और दे मे बी पैरासाइटिक और दे मे बी प्रीडेटर्स। अब देखिए सैप्रोफाइटिक का मतलब क्या है? जो fungi dead and decaying organism में से अपना खाना ऑब्टेन करते हैं। जैसे सपोज आपने एक ब्रेड का टुकड़ा, आपके घर में बासी ब्रेड का टुकड़ा रह गया, उसके ऊपर पानी के कुछ ड्रॉप्स डालिए। I am sure हमने बचपन में एक्टिविटी की होगी बायो प्रैक्टिकल्स में, और इसे एक warm dry warm moist place में रख दीजिए, तो एक कॉटन लाइक ग्रोथ आपको ब्रेड के ऊपर दिखाई देगा, राइट? तो ये जो फंगस है ये सैप्रोफाइटिक फंगस है, because it is obtaining food from dead matter, right? Then some of them are parasitic. अब पैरासाइटिक का मतलब ये दूसरे Living Organisms के बॉडी के अंदर या उनकी बॉडी के ऊपर जाके रहते हैं और उन, उनके बॉडी में से अपना खाना या अपना न्यूट्रिशन ऑब्टेन करते हैं। But in that process they cause diseases in plants and animals. तो यहां पर आपके सामने जो इमेज है, see this is a fungi which has attacked a plant, right? So this is a parasitic fungi.
नाउ एक रहस्यमय बात सुनिए माय डियर फ्रेंड्स, कुछ कुछ फंजाई ये प्रीडेटर्स भी होते हैं। प्रीडेटर्स का मतलब शिकारी, उन्हें हम कार्निवोरस फंजाई भी कहते हैं। वो क्या करते हैं, इतने खतरनाक होते हैं कि जो छोटे छोटे जीव जंतु हो गए, कोई कीड़े हो गए, ओके, ये उनको हाइफे से पकड़ के एंटेंगल कर लेते हैं, उनको मार के उनको अपने एंजाइम्स की मदद से डाइजेस्ट करके उसके न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, राइट। तो ऐसे शिकारी फंगाई भी आपको नेचर में दिखने मिलेंगे, तो उन्हें हम कहते हैं प्रीडेटर्स। प्रीडेटर्स का मतलब होता है शिकारी, right. So the mode of nutrition is heterotrophic and in that it may be saprophytic और पैरासाइटिक और दे मे बी प्रीडेटर्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now what is the mode of reproduction? My dear friends, fungi can reproduce sexually also and asexually also. So they show both the modes of reproduction, that is sexual and asexual. अब asexually कैसे होता है, ध्यान से सुनिए। There are three methods under asexual reproduction, that is they reproduce either by fragmentation or by budding or by fission. चलिए एक एक करके समझते हैं। What is fragmentation? देखिए यहां पर ये जो फर्स्ट इमेज आपके सामने नजर आ रही है, this method is called as fragmentation. अब फ्रैगमेंटेशन में होता क्या है, ये फंगाई अपने हाइफे को छोटे छोटे टुकड़ों में ब्रेक कर देता है। ये देखिए यहां पर इसने अपने आप को ब्रेक कर लिया है, and then from every hyphae a new fungus will grow. Okay, so this type of method is called as fragmentation. See simple याद रखिए, फ्रेगमेंट वर्ड का मतलब है टुकड़ा, छोटे छोटे पीसेस को हम इंग्लिश में कहते हैं फ्रेगमेंट्स। तो ये फंजाई क्या करता है, अपने आप को छोटे छोटे टुकड़ों में ब्रेक कर लेता है और हर टुकड़े में से एक नया फंजाई ग्रो हो जाता है। This method is called as fragmentation. Then the second method is called as budding. अब बडिंग आपको किसमें देखने मिलेगा, ये देखिए second image. This is an organism called as the yeast. Now what is budding? ये देखिए, ये ईस्ट का सेल है, इसके सेल पे एक आउटग्रोथ आता है, सेल के बाहर एक ग्रोथ आती है मेरे बच्चों, इस ग्रोथ को हम कहते हैं बड, ठीक है। And then the nucleus divides and one nucleus enters the bud, and ultimately जब ये बड मैच्योर हो जाता है तो ये इस पेरेंट सेल से अलग हो जाता है, डिटैच हो जाता है। तो इस मेथड को हम लोग कहते हैं budding, and it is seen in unicellular organisms और यूनिसेलुलर फंजाई लाइक ईस्ट, ठीक है। Now the next method is called as fission. Now do you know what is fission? ये देखिए, I just write it for you in simple words. Fission का मतलब है स्प्लिटिंग।
या डिवाइडिंग। तो इसमें क्या होता है, जो फंगाई का पेरेंट सेल है या जो मदर सेल है, ये अपने आप को दो सेल्स में तोड़ लेता है, अपने आप को दो सेल में डिवाइड कर लेता है। So this method of reproduction is called as fission, right? And remember all this three comes under the asexual mode of reproduction. Asexual मतलब जहां पर there is only one parent required, वहां पर कोई भी कॉन्जुगेशन या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको देखने नहीं मिलेगा। So the methods are fragmentation, budding and fission, right? Now coming to a very important point. बच्चों, हम जब भी हम लोग फंजाई ये नाम सुनते हैं तो हमारे दिमाग में you know एक बात आती है, ये खतरनाक ऑर्गेनिजम्स हैं जो हमें डिजीज कॉज करते हैं। But remember, all fungi are not harmful. Are you getting my point? Some of them are symbiotic fungi. Now tell me, what is the meaning of the word symbiotic? Symbiotic मतलब सिम्बायोसिस एक ऐसा रिलेशनशिप है, एक ऐसा एसोसिएशन है जहां पर दो ऑर्गेनिज्म साथ में रहते हैं and they both benefit each other, दोनों एक दूसरे का फायदा करते हैं। ऐसे एसोसिएशन को हम कहते हैं सिम्बायोसिस। तो सम फंगाई आर सिम्बायोटिक. तो सर ये सिम्बायोटिक फंगाई किसके साथ रहते हैं? First, there are some fungi which live in a symbiotic association with algae. ये आल्गे के साथ एसोसिएशन बनाकर रहते हैं और ऐसे एसोसिएशन को हम कहते हैं लाइकेंस। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये देखिए, ये कितनी सुंदर इमेज आपके सामने है। दिस, ये जो ऑर्गेनिज्म आपको यहां पर दिख रहा है, let me just highlight this for you. ये जो ऑर्गेनिज्म आपको यहां पर दिख रहा है मेरे बच्चों, इसे हम कहते हैं लाइकेंस, ठीक है ना। What is a lichen? It is an association between an algae and fungi. ये देखिए, मैं आपको थोड़ा यहां पर ड्रॉ करके बता देता हूं। सी, मान लीजिए ये एक अल्गे है, let me draw it with green colour, okay. मान लीजिए ये एक ऑर्गेनिज्म है विच इज एन अल्गे। तो फंजाई क्या करता है, वो इस अल्गे के साथ एसोसिएशन में रहने लग जाता है। अब ये दोनों ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं पता है? सी, अल्गे के पास क्लोरोफिल है, so algae can perform photosynthesis, ठीक है। अब ये जो ग्रीन वाला है वो अल्गे है और ये जो व्हाइट वाला है वो फंजाई है, ठीक है। अल्गे के पास क्लोरोफिल है, वो फोटोसिंथेसिस कर सकता है, वो खाना बना सकता है, लेकिन फंजाई के पास क्लोरोफिल नहीं है, फंजाई फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकता। लेकिन fungi has got very good absorption capacity. तो मेरे बच्चों, ये फंजाई क्या करता है, सॉइल में से वाटर और न्यूट्रिएंट्स को, मिनरल्स को एब्जॉर्ब करता है और वो इस वाटर और न्यूट्रिएंट्स को आल्गे को दे देता है, ठीक है। फिर आल्गे क्या करता है, उस वाटर और न्यूट्रिएंट्स की मदद से वो खाना बनाता है, वो खुद भी खाता है और फंजाई को भी देता है। Are you understanding my point? तो एक ऐसा एसोसिएशन जहां पर दो, they are like husband and wife, like husband घर के बाहर जाता है, नौकरी करता है, पैसा कमा के घर पे लाता है, you know, सामान खरीद के लाता है, then the wife cooks and wife also eats and she gives food to the husband also. So this kind of relationship is called as symbiosis, right? So इस एल्गे और फंजाई के एसोसिएशन को, मेरे प्यारे बच्चों, इस एसोसिएशन को हम कहते हैं lichen. Very very important. I hope I am clear with this, right? So some uh, some fungi, they live in a symbiotic association with algae and they form lichen. चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं। Now some fungi, they live in a symbiotic association with the roots of higher plant. मतलब जो बड़े-बड़े पेड़ होते हैं ना, ये फंजाई उनके रूट्स के साथ जाके अटैच हो जाते हैं। आप देखिए ये जिफ में देख सकते हैं, ये बीच में जो है ये एक प्लांट का रूट्स है और आजू-बाजू में जो आपको ये व्हाइट फाइबर्स नजर आ रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों, ये जो व्हाइट फाइबर्स आपको नजर आ रहे हैं, these are the fungal hyphae. Okay, अब यहां पर भी वो कैसे सिम्बायोसिस करते हैं, the fungi, देखिए यहां पर इमेज में मैं आपको बताता हूं। सी, ये जो मेन प्लांट है, ये मेन प्लांट का रूट है, ठीक है, और ये जो डार्क कलर में आपको दिख रहे हैं, these are the fungal hyphae. तो ये अपने आप को इस ट्री के रूट्स के साथ जाकर अटैच कर लेते हैं और क्या करते हैं, they help in absorbing water and minerals from the soil, they give it to the plant, the plant will perform photosynthesis, the plant will prepare food and supply to the fungus. और वो प्लांट उस फंगस को अपने रूट्स में रहने के लिए शेल्टर भी देता है, राइट, खाना भी देता है और रहने के लिए जगह भी देता है। तो ऐसे एसोसिएशन को with the roots of higher plant, in fungal roots को, इन फंगल हाइफे को हम कहते हैं mycorrhiza. Very very important word, okay. मैं यहां पर आपके लिए फिर से हाईलाइट कर देता हूं। So mycorrhiza is a fungal association with the roots of the higher plant. I hope I am clear with this. Absolutely ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखेंगे some fungi are symbiotic, they live in a symbiotic relation, relationship with algae in the form of lichen and with the roots of the higher plant in the form of mycorrhiza, right? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सी, सारे के सारे फंगाई यूजफुल नहीं होते, Majority of the fungi are harmful, right? Now how they are harmful? Because वो हमें डिजीज कॉज करते हैं, राइट? लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि कुछ फंगाई यूजफुल भी होते हैं। अब कैसे यूजफुल होते हैं? Do you know that all around the world mushrooms are consumed as food? They are considered as a delicacy. Most of the continental foods में, इटालियन फूड्स में, चाइनीज फूड्स में मशरूम का बहुत इस्तेमाल होता है। तो mushroom is a type of fungus which is used as a food. Then हमारा प्यारा सा unicellular fungus yeast, it is used in bakeries and breweries. Okay, bakeries मतलब जहां पे हमारे केक बनते हैं, बिस्किट्स बनते हैं, ब्रेड बनते हैं। You know why our cakes and bread they become very soft and fluffy? Because उसके आटे में ईस्ट डाला जाता है। अब ईस्ट क्या करता है? अंदर फर्मेंटेशन करता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस करता है, जिसके वजह से when you bake it the gas escapes and the bread becomes very soft and fluffy. Now what are breweries? Breweries are the alcohol manufacturing plants, जहां पर अल्कोहल प्रोडक्शन होता है उन्हें कहते हैं ब्रूअरीज। ये आपकी काम की चीज है ना, मजा आ रहा होगा आपको सुन के, अरे भाई ये तो अपनी काम की चीज है भाई, सुनिए ठीक है। तो breweries are alcohol manufacturing plants. Alcohol को भी हम फर्मेंटेशन से बनाते हैं, जैसे grape juice is fermented to produce wine, तो वहां पर भी हम ईस्ट का इस्तेमाल करते हैं, राइट। तो there are some fungi which are useful and some fungi which are harmful. चलिए और एक फंगाई का यूज मैं आपको बता दूं, आप सबको पता है ये जो पेनिसिलियम नाम का फंगस है उसमें से हमने दुनिया का फर्स्ट एंटीबायोटिक बनाया था जिसका नाम है पेनिसिलिन। और क्या आप जानते हैं पेनिसिलिन के बाद आज तो हजारों एंटीबायोटिक्स हम बनाते हैं, and today antibiotics have created a revolution in the field of medical science. ऐसी कई सारी इंफेक्शियस बीमारियां जिसे हम पहले क्योर नहीं कर सकते थे, today they have been brought under control thanks to the discovery of antibiotics. And the first antibiotic was discovered by Alexander Fleming from this fungus जिसका नाम है Penicillium, and the name of the antibiotic is penicillin, right? चलिए ये तो हो गई यूजफुल फंगाई की बात। अब हार्मफुल फंगाई जब हमारे दिमाग में आता है तो क्या सोचते हैं? बीमारियां, दांत, खाज, खुजली। आपने सुना है एक बीमारी है, देखिए यहां पर स्किन पे, दिस डिजीज जहां पे स्किन के ऊपर ऐसे राउंड राउंड पैचेस हो जाते हैं। जब हमें बहुत ज्यादा स्वेटिंग आती है तो हमारे ग्रॉइंस में, हमारे आर्मपिट्स में, कभी गर्दन पर ऐसे लाल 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 पैचेस आ जाते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, इस फंगस को हम कहते हैं रिंगवर्म। ये जो बीमारी है मेरे बच्चों, इसको हम लोग कहते हैं रिंगवर्म। तो ringworm is is a skin disease which is caused by fungus, right? And fungus, they cause diseases not only in animals but they also cause diseases in plants, right? So harmful fungi are pathogens which are responsible for causing diseases, right? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान से सुनिए, फंगाई को भी आगे डिवाइड कर दिया गया है। Okay, they are also divided into four groups, very very important. But what is the criteria for division? ध्यान से सुनिए, वेरी इंपॉर्टेंट मेरे प्यारे बच्चों। On the basis of their structure, on the basis of the method of spore formation, मतलब किस तरीके से स्पोर्स बनते हैं, and on the basis of their fruiting bodies. अब फ्रूटिंग बॉडीज का मतलब क्या है? द स्पोर प्रोड्यूसिंग स्ट्रक्चर्स को फंगाई में हम कहते हैं फ्रूटिंग बॉडीज। ये वो ऑर्गन्स है जिनके अंदर स्पोर्स बनते हैं। तो हर फंगस का फ्रूटिंग बॉडी का स्ट्रक्चर अलग है, राइट? तो depending on the structure, on the mode of spore formation and the type of fruiting body, kingdom fungi is further divided into four subgroups. चलिए देख लेते हैं कौन से ग्रुप्स हैं। The first group are called as Phycomycetes. See the pronunciation. The first group is called as Phycomycetes. The second group is called as Ascomycetes. The third group is called as Basidiomycetes. And the fourth group is called as Deuteromycetes, right? चलिए एक बार फिर से देखते हैं। The first group is Phycomycetes, second one is Ascomycetes, the third one is Basidiomycetes and the fourth one is Deuteromycetes, right? अब हमें इस हर ग्रुप को डिटेल में पढ़ना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग देखेंगे every subgroup one by one. So we will start with the first group, that is Phycomycetes. I hope मैं जो भी आप लोगों को पढ़ा रहा हूं आप सबको समझ में आ रहा है। अगर आपको समझ में आ रहा है, अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, प्लीज कीप मोटिवेटिंग अस। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, आपके जो लाइक्स हैं वो हमारे लिए माइटोकॉन्ड्रिया का पावर हाउस का काम करते हैं, हमें एनर्जी देते हैं आपको और अच्छा पढ़ाने के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।